हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? होपफुली फाइन होंगे। तो एक और वीडियो लेकर आपके सामने प्रेजेंट है। इस वीडियो में क्या डिस्कस करने वाले हैं? इस वीडियो में हम रोजाना की तरह nifty, banknifty और फाइनेंशियल nifty के लेवल्स को डिस्कस करने वाले हैं। हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि क्या support एंड resistance के लेवल होने वाले हैं। कल हमारी weekly expiry है, 2023 की सेकेंड weekly expiry है। तो इस weekly expiry के साथ कैसे डील करें, कहाँ पर एंट्री ले, कहाँ पर एग्जिट करें, अगर हम ऑप्शन बायर है तो कहाँ पर एंट्री सर्च करें, सेलर है तो कहाँ हमारे लिए अपॉर्चुनिटी होंगी। ये सारी चीज़ें हम डिटेल और सिंप्लीफाइड वे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इन शॉर्ट, कल के मार्केट के लिए एक छोटी सी प्रिपरेशन करेंगे ताकि हम कल एक लॉजिकल एंड प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग कर पाएँ। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रोजाना की तरह जो हमारी प्रोसेस है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है। पहले पार्ट में हम nifty और banknifty के लेवल्स जानने के लिए ग्लोबल मार्केट का मूड या सेंटीमेंट रीड करते हैं, क्योंकि जो ग्लोबल मार्केट का मूड है या सेंटीमेंट है वो हमें ये डिसाइड करने में हेल्प करता है कि हमारी मार्केट कहाँ खुलने वाली है, वो गैप अप होगी, गैप डाउन होगी या फ्लैट ओपन होगी। ऑब्वियस हम साढ़े तीन बजे तक प्रॉफिटेबल ट्रेड करना चाहते हैं, लॉजिकल ट्रेड करना चाहते हैं, वो सिर्फ ग्लोबल मार्केट के ऊपर डिपेंड होकर तो कर नहीं सकते, क्योंकि कई लोग क्या करते हैं कि ग्लोबल मार्केट स्ट्रॉन्ग दिखती है तो कॉल खरीद लेते हैं, वीक दिखती है तो पुट खरीद लेते हैं। It's a very poor approach. Global market सिर्फ हमें ये जानने में मदद करती है कि हमारी मार्केट कहाँ ओपन हो सकती है। ऑब्वियस हम साढ़े तीन बजे तक खुले रहते हैं, तो साढ़े तीन बजे तक हमें कैसे लॉजिकली एंड प्रॉफिटेबली ट्रेड करना है उसमें हमारे को nifty, banknifty और फाइनेंशियल nifty के लेवल्स हेल्प करते हैं। तो हम इसलिए हम सेकंड पार्ट में लेवल्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कल की प्रिपरेशन करने से पहले एक बार आज का रिव्यू कर लेते हैं, फिर कल की प्रिपरेशन करेंगे। आज की मार्केट में क्या हुआ? मार्केट आज की काफ़ी बेकार थी from the perspective of option buyer, क्योंकि रेंज बाउंड मार्केट थी, एक रेंज में स्टक थी। nifty ऑलमोस्ट फ्लैट बंद हुई है, 7900 के माइन्यूट नीचे बंद हुई है, और banknifty हाफ परसेंट के आसपास पॉजिटिव क्लोज हुई है, 218 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज हुई है। काफ़ी रेंज बाउंड मार्केट थी, कुछ मूव नहीं थी, एक रेंज में दोनों इंडेक्सेस स्टक थी। बट हम ओवरऑल सिनेरियो देखें, ओवरऑल सिनेरियो मैं भी आपके साथ डिस्कस भी करूंगा। ओवरऑल सिनेरियो जो banknifty का था, banknifty का ओवरऑल सिनेरियो ये है कि रेंज में ज़रूर घूम रही थी, बट बयालीस हज़ार फोर्टी टू थाउजेंड के लेवल को काफ़ी रिस्पेक्ट दे रही थी और वहाँ पर एक रिवर्सल कैंडल बना के गई है जो फर्दर स्ट्रॉन्गनेस का इंडिकेशन है। और फाइनेंशियल nifty बड़े अट्ठारह पाँच सौ के बड़े इंपॉर्टेंट support पे थी, वहाँ पर भी एक बुलिश हरामी काइंड ऑफ कैंडल बना के गई है। It's a positive indication for आने वाली मार्केट्स के लिए। ठीक है, अब एक बार देख लेते हैं कि जो हमने लेवल्स दिए थे आज उनमें कहाँ कहाँ ट्रेड बनी थी। तो ऑप्शन बायर थे आप तो आपके लिए आज बुरा दिन था, क्योंकि ये आपके सामने चार्ट है, ये आज की पहली कैंडल है।
और उसके बाद की रेस्ट ऑफ द कैंडल है। अगर हम एक मोटा मोटा व्यू ले तो हमने एक लेवल दिया था forty two two five two zero five से फोर्टी टू ढाई सौ का जोन, फोर्टी फाइव पॉइंट्स का जोन था। हर कैंडल में उसको उसने रेसिस्ट किया, हर कैंडल में ऑलमोस्ट, सिर्फ इसको छोड़ के इसका हाई ऑलमोस्ट पहुंचा था। हर थर्टी मिनट का कैंडल का हाई ये जोन है, इस जोन को नहीं क्रॉस कर पाई, ऊपर भले ही गई बट क्लोजिंग नहीं दे पाई। हर थर्टी मिनट की कैंडल का ऑलमोस्ट यही जोन हाई है और नीचे थर्टीन ई एम ए का लेवल आ रहा था, उसको support ले रही थी। अगर उसको ब्रीच कर दे रही थी फॉर एग्जांपल तो फोर्टी टू थाउजेंड का support ले रही थी, तो ढाई सौ पॉइंट के बीच में स्टक थी। अगर आप थर्टी पॉइंट थर्टी मिनट के चार्ट को फॉलो कर रहे थे तो आपको बाइंग की तो कोई ट्रेड नहीं मिली क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ही नहीं था। सेलर थे तो काफ़ी मिली, मैंने काफ़ी option selling करी आज, तो ऑप्शन सेलर के लिए काफ़ी अच्छा दिन था। If you are using fifteen minute time frame तो फिर भी आपके लिए कुछ एंट्रीज बनी थी, मैं एक बार दिखा देता हूँ। ये फिफ्टीन मिनट का चार्ट है, अगर हम इसमें देखें तो यहाँ पर एक एंट्री बनी थी। आ, सबसे पहले जोन में आके बेरिश हरामी क्रॉस जैसी कैंडल बनी थी। टारगेट ऑब्वियस है हमारा ये होता फोर्टी टू थाउजेंड और थर्टीन ई एम ए का जोन, वहाँ पर आके इसने फिर हैमर बनाया, टारगेट ये जोन होता वो सक्सेसफुली अचीव हुआ। फिर जोन में आके शूटिंग स्टार बनाया, टारगेट थर्टीन ई एम ए ही होता, ज़्यादा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ऑब्वियस है नहीं था। उसके बाद जोन में आके शूटिंग स्टार बनाया, अगेन टारगेट ही होता। तो छोटी छोटी एंट्रीज फिफ्टीन मिनट के चार्ट में हमें काफ़ी मिली। एक एंट्री यहाँ पे भी मिली थी जब ई एम ए और फोर्टी टू थाउजेंड का लेवल कन्विंसिंगली गेन हो गया था, तो ये भी एंट्री थी। थर्टी मिनट में तो नहीं बनी ऑप्शन बायर के लिए, बट फिफ्टीन मिनट का चार्ट अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो छोटी छोटी चार पांच एंट्री बनी और सारी ट्रेड सही हुई है। अगर हम सेम nifty का सिनेरियो देखें तो सेम है। थर्टी मिनट से पहले स्टार्ट कर लेते हैं। आ, जिस थर्टी मिनट का चार्ट ये है, आज मार्केट यहाँ पर ओपन हुई थी और फर्स्ट कैंडल में एक bullish engulfing kind of candle बनी थी और उसके बाद जो हमारा resistance जोन हमने दिया था सेवनटीन नाइन सिक्सटी फोर से अट्ठारह हज़ार का, उसको उसने टेस्ट आउट किया और पूरे दिन बस सत्रह नौ सौ से ई एम ए का जो ये जोन आया था यहीं पर resistance लेता रहा। अगेन थर्टी मिनट आपको कोई एंट्री देने में अनसक्सेसफुल था। अगर हम फिफ्टीन मिनट में जाएं तो फिफ्टीन मिनट में फिर भी हम एक दो एंट्री कर पाते। मैं एक बार दिखा देता हूँ। एक एंट्री तो हम ये कर पाते, जो जोन था जोन में आके इसने बेरिश एनगल्फ बनाया था, ये हमारा टारगेट होता वो अचीव हो गया। उसके बाद हमारे इसमें भी कोई एंट्री नहीं बनी क्योंकि इतने छोटे जोन में स्टक हो गई थी nifty कि ऑप्शन बायर के लिए कुछ था ही नहीं। तो थर्टी मिनट में कोई एंट्री नहीं बनी, ना nifty में ना banknifty में। If you are using fifteen minute time frame, bank Nifty में आपकी चार पांच छोटी छोटी एंट्रीज बनी जिसने डिसेंट प्रॉफिट भी दिया। nifty में एक एंट्री बनी जिसने आपको डिसेंट प्रॉफिट दिया। तो ये आज के मार्केट का रिव्यू था। अब कल के मार्केट के लिए चलते हैं। तो nifty से स्टार्ट करते हैं। जो हमारा support है वो आ रहा है सेवनटीन सेवन फिफ्टी से सेवनटीन डबल सेवन फाइव का जोन और सत्रह पाँच सौ का लेवल। resistance आ रहा है सत्रह नौ सौ पाँच से नौ सौ बाईस का जोन, अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार सत्तावन का जोन और अट्ठारह डेढ़ सौ का जोन। दो टाइप की एंटिटी होती है, एक ऑप्शन सेलर एक ऑप्शन बायर। सेलर है तो एटीन टू हंड्रेड के ऊपर वाली कॉल सेल कर सकते हैं, सत्रह छः सौ के नीचे वाली पुट सेल कर सकते हैं। बायर है तो सत्रह नौ सौ पाँच से nine twenty seventeen nine twenty two का जोन आ रहा है, इसके ऊपर ओपन हो सस्टेन करें तो आप कॉल बाय कर सकते हैं। अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार सत्तावन का जोन पहला और अट्ठारह डेढ़ सौ हमारा दूसरा टारगेट होगा। यहाँ पे दो तीन बातें मैं क्लियर कर दूँ। सस्टेन यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। कई लोग क्या करते हैं, resistance के ऊपर खुलता है कॉल बाय कर लेते हैं, support के नीचे खुलता है पुट बाय कर लेते हैं। Again it's a poor approach. Resistance के ऊपर खुलना डजेंट मीन कॉल बाय करना, support के नीचे खुलना मतलब पुट बाय करना नहीं है। हमें सस्टेन होने का वेट करना है। सस्टेन मतलब एटलीस्ट एक पंद्रह मिनट की या थर्टी मिनट की कैंडल ऊपर क्लोजिंग देकर सस्टेन करें, ठीक है। थर्टी मिनट के साथ ज़्यादा कन्विक्शन है। और जो लेवल्स हैं स्पॉट के लेवल है, अगर इसमें एंट्री बनती है तो आप आइदर इन फ्यूचर ट्रेड ले सकते हो और ऑप्शन ले सकते हो। ऑप्शन में कौन सी स्ट्राइक बाय करें ये सवाल दिमाग में आता है। तो if you are an risk taking individual then you can go with ATM और आईटीएम। एटीएम के साथ जा सकते हो ना तो हल्की फुल्की जस्ट आईटीएम भी ले सकते हो। इफ़ आप कम रिस्क लेना चाहें तो जस्ट आउट द मनी है, उसके बाद वाली आउट द मनी के साथ प्रोसीड कर सकते हैं। एटीन थाउजेंड से एटीन थाउजेंड फिफ्टी सेवन का जोन आ रहा है, इसके ऊपर ओपन और सस्टेन करें तो अठारह डेढ़ सौ के टारगेट के साथ बाय कर सकते हैं। nifty गिर के आए सेवनटीन सेवन फिफ्टी से सेवनटीन डबल सेवन फाइव का जोन आ रहा है, यहाँ पर बुलिश सिग्नल बनाए कॉल बाय करेंगे। सेवनटीन नाइन जीरो फाइव से सेवनटीन नाइन ट्वेंटी टू का जोन पहला, अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार सत्तावन दूसरा टारगेट होगा। सत्रह छः सौ पे आए कोई बुलिश सिग्नल बनाए, सत्रह साढ़े सात सौ से सत्रह डबल सेवन फाइव का जोन पहला, सत्रह नौ सौ पाँच से सेवनटीन नाइन ट्वेंटी टू दूसरा टारगेट होगा। सत्रह पाँच सौ पे आए कोई बुलिश सिग्नल बनाए, सत्रह छः सौ पहला, सत्रह साढ़े सात सौ से सेवनटीन डबल सेवन फाइव का जोन हमारा दूसरा टारगेट होगा। पुट कब बाय करें, अगर सत्रह साढ़े सात सौ से सेवनटीन डबल सेवन फाइव के जोन के नीचे ओपन हो सस्टेन करें, सत्रह छः सौ पहला, सत्रह पाँच सौ दूसरा टारगेट होगा। सत्रह छः सौ के नीचे ओपन हो सस्टेन करें, सत्रह पाँच सौ हमारा टारगेट होगा। ये nifty राइज हो गया है, सत्रह नौ सौ पाँच से सेवनटीन नाइन ट्वेंटी टू का जोन आ रहा है, यहाँ पर आके कोई बेरिश सिग्नल बनाए, सत्रह साढ़े सात सौ से सेवनटीन डबल सेवन फाइव पहला, सत्रह छः सौ दूसरा टारगेट होगा। अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार सत्तावन का जोन आ रहा है, यहाँ पर आए कोई बेरिश सिग्नल बनाए, again it's a put buy opportunity. सत्रह नौ सौ पाँच से सत्रह नाइन ट्वेंटी टू हमारा पहला, सत्रह साढ़े सात सौ से सेवनटीन डबल सेवन फाइव हमारा दूसरा टारगेट होगा। अट्ठारह डेढ़ सौ पे ऐसा करती है तो अट्ठारह हज़ार से अट्ठारह हज़ार सत्तावन का जोन पहला और सत्रह नौ सौ पाँच से सत्रह नौ सौ बाईस का जोन दूसरा टारगेट होगा।
कल हमारी एक्सपायरी है, अगर हम सस्पेंस लेवल की बात करें तो मुझे जितना लगता है एक रेंज बाउंड एक्सपायरी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और जो हमारा सस्पेंस रहना चाहिए वो यही रहना चाहिए कि वेदर अट्ठारह हज़ार के ऊपर एक्सपायरी होगी या नहीं होगी, तो अट्ठारह हज़ार के लेवल को टेस्ट आउट किया जा सकता है कल की एक्सपायरी में। अब अगर हम banknifty पे चलें, support आ रहा है forty two thousand, forty one five hundred, forty one two fifty, resistance आ रहा है forty two two fifty, forty two five hundred, forty two six thirty one से फोर्टी टू सेवन फिफ्टी का जोन। ऑप्शन सेलर है फोर्टी थ्री थाउजेंड के ऊपर वाली कॉल सेल, फोर्टी वन थाउजेंड के नीचे वाली पुट सेल कर सकते हैं, और over the period of time जब मार्केट स्टेबल होने लग जाए कंप्रेस कर सकते हैं, पास आ सकते हैं। अगर आप ऑप्शन बायर हैं, बयालीस हज़ार के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करें, फोर्टी टू टू फिफ्टी और फोर्टी टू फाइव हंड्रेड के टारगेट के साथ बाय कर सकते हैं। फोर्टी टू टू फिफ्टी के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करें, फोर्टी टू फाइव हंड्रेड पहला, फोर्टी टू सिक्स थर्टी वन से फोर्टी टू सेवन फिफ्टी का जोन दूसरा टारगेट होगा। बयालीस पाँच सौ के ऊपर ओपन हो, सस्टेन करें, फोर्टी टू सिक्स थर्टी वन से फोर्टी टू सेवन फिफ्टी का जोन पहला, तिरालीस हज़ार दूसरा टारगेट होगा। या nifty सॉरी banknifty गिर के आए, बयालीस हज़ार के जोन पे कोई बुलिश सिग्नल बनाए, बयालीस ढाई सौ पहला, बयालीस पाँच सौ दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी वन सेवन फिफ्टी पे ऐसा करे तो भी हम कॉल बाय करेंगे, फोर्टी टू थाउजेंड पहला, फोर्टी टू टू फिफ्टी दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी वन फाइव हंड्रेड पे ऐसा करें, फोर्टी वन सेवन फिफ्टी पहला, फोर्टी टू थाउजेंड दूसरा टारगेट होगा। पुट कब बाय करें, अगर फोर्टी टू टू फिफ्टी के ऊपर ओपन होती है, सस्टेन करती है, बयालीस हज़ार पहला, इकतालीस सात सौ साठ हमारा टारगेट होगा। फोर्टी टू थाउजेंड के नीचे ओपन हो, सस्टेन करें, फोर्टी वन सेवन सिक्सटी पहला, फोर्टी वन फाइव टेन दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी वन सेवन फिफ्टी के नीचे ओपन हो, सस्टेन करें, फोर्टी वन फाइव हंड्रेड हमारा टारगेट होगा। banknifty राइज होके आए, फोर्टी टू टू फिफ्टी पे कोई बेरिश सिग्नल बनाए, again it's a put buy opportunity, put buy कर सकते हैं। फोर्टी टू थाउजेंड पहला, फोर्टी वन सेवन सिक्सटी दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी टू फाइव हंड्रेड पे ऐसा करें, फोर्टी टू टू सिक्सटी पहला, फोर्टी टू थाउजेंड दूसरा टारगेट होगा। फोर्टी टू सेवन फिफ्टी पे ऐसा करें तो फोर्टी टू फाइव हंड्रेड पहला, फोर्टी टू टू सिक्सटी हमारा दूसरा टारगेट होगा। तो ये nifty और banknifty के लेवल्स थे। हमें क्या करना है, बस लेवल्स के साथ स्टिक रहना है। जब हम लेवल्स के साथ स्टिक रहते हैं तो हमारे सक्सेस होने के चांसेस एनहांस हो जाते हैं। हम क्या करते हैं, बार बार मार्केट में घुसने का ट्राई करते हैं और फिर लॉस खा के बाहर आ जाते हैं। उससे बेटर है कि हम लॉजिकल ट्रेडिंग करें, जब लेवल हो तब एंटर करें, तब एग्जिट करें, तो हमारे सक्सेस के चांसेस अपने आप एनहांस हो जाते हैं। लास्ट है फाइनेंशियल nifty का, जिसकी कल एक्सपायरी नहीं है, nifty banknifty की है। तो कल हमने एक क्रूशियल लेवल की बात करी थी फाइनेंशियल nifty के एटीन फाइव हंड्रेड से फाइव फिफ्टी की। अगर आप देखोगे तो आज वहीं पर हैमर काइंड ऑफ कैंडल नहीं बना के गया, आप इसे बुलिश हरामी भी कह सकते हो, जो एक बाउंस बैक की तरफ इंडिकेशन दे रहा है, थोड़ी स्ट्रांगनेस की तरफ इंडिकेशन दे रहा है। support आ रहा है एटीन फोर हंड्रेड और एटीन टू फिफ्टी पे, resistance है एटीन सेवन फिफ्टी से एटीन एट वन फाइव का जोन और नाइनटीन थाउजेंड।
अगर आप ऑप्शन सेलर हैं तो उन्नीस हज़ार के ऊपर वाली कॉल सेल और अठारह ढाई सौ के नीचे वाले पुट सेल कर सकते हैं। अगर आप ऑप्शन बायर हैं, अट्ठारह पाँच सौ से अट्ठारह साढ़े पाँच सौ के ऊपर ओपन हो सस्टेन करे, अट्ठारह छः सौ पहला, अट्ठारह साढ़े सात सौ दूसरा टारगेट होगा। अठारह छः सौ के ऊपर ओपन हो सस्टेन करे, अगेन कॉल बाय करें, अट्ठारह साढ़े सात सौ और अट्ठारह साढ़े आठ सौ टारगेट होगा। अट्ठारह साढ़े आठ सौ से अट्ठारह आठ सौ पंद्रह का जोन आ रहा है, इसके ऊपर ओपन हो सस्टेन करे, उन्नीस हज़ार हमारा टारगेट होगा। फाइनेंशियल nifty गिर के आए अट्ठारह पाँच सौ से अट्ठारह साढ़े पाँच सौ के जोन पे कोई बुलिश सिग्नल बनाए, अट्ठारह छः सौ पहला, अट्ठारह साढ़े सात सौ दूसरा टारगेट होगा। अट्ठारह चार सौ पे आए कोई बुलिश सिग्नल बनाए, अट्ठारह पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ का जोन पहला, अट्ठारह छः सौ दूसरा टारगेट होगा। अट्ठारह ढाई सौ पे ऐसा करे तो भी हम कॉल बाय कर सकते हैं, अट्ठारह चार सौ पहला, अट्ठारह पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ दूसरा टारगेट होगा। पुट कब बाय करें, अगर अट्ठारह पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ के नीचे ओपन हो सस्टेन करे, अठारह चार सौ पहला, अट्ठाईस सौ दूसरा टारगेट होगा। अठारह चार सौ के नीचे ओपन हो सस्टेन करे, अठारह ढाई सौ हमारा टारगेट होगा। या अठारह पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ का जोन आ रहा है, यहाँ पर आए कोई बेरिश सिग्नल बनाए, अठारह चार सौ पहला, अठारह ढाई सौ दूसरा टारगेट होगा। अठारह छः सौ पे ऐसा करे तो भी हम पुट बाय करेंगे, अठारह साढ़े पाँच सौ से सॉरी अठारह पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ का जोन पहला, अठारह चार सौ दूसरा टारगेट होगा। लास्ट है एटीन सेवन फिफ्टी, यहाँ पर आए कोई बेरिश सिग्नल बनाए, अट्ठारह छः सौ और अट्ठारह पाँच सौ हमारे टारगेट्स होंगे। तो ये थे हमारे लेवल्स। हमें क्या करना है, बस इन लेवल्स के साथ स्टिक रहना है। जब हम लेवल्स पे ट्रेडिंग करते हैं तो हमारे सक्सेस के चांसेस एनहांस हो जाते हैं। तो इस विश के साथ कि आने वाली एक्सपायरी आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई हो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम ऐसी और वीडियो लेकर आए तो आपको पता चलता रहे, आप उससे प्रॉफिटेबल ट्रेड कर पाओ, साथ में लॉजिकल ट्रेड करने की तरफ मोटिवेट हो पाओ। ये दो तीन छोटे छोटे मोटो हैं जिसके लिए हम ये वीडियोस बना रहे हैं। तो इस विश के साथ कि आने वाला दिन आपके लिए प्रॉफिटेबल हो, वीडियो को एंड करते हैं। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। Happy trading.